Hello friends, welcome to my channel baby mommy help. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, गर्मी का मौसम, गर्मी के मौसम में बच्चों की मालिश किस तेल से करनी चाहिए, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बच्चों की मालिश से जुड़ी कुछ बातें करेंगे और उम्मीद करूंगी आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, बच्चों के शारीरिक विकास के लिए उनकी मालिश करना बहुत ज़रूरी होता है। बच्चों की नियमित मालिश से उनके हाथों पैरों में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है। मालिश करने से बच्चे का डाइजेस्टिव सिस्टम भी अच्छा होता है, बच्चे फ्रेश अच्छे से हो पाते हैं, पॉटी अच्छे से कर पाते हैं। बच्चों की मालिश करने से उन्हें बहुत ज़्यादा आराम भी मिलता है, नींद अच्छी आती है। बच्चों को तंदुरुस्त रखें। वज़न बढ़ाने के लिए मालिश करना बहुत ज़रूरी होता है। मालिश करने से बच्चों या बच्चे के जो मस्तिष्क की गतिविधियां हैं उन वो बढ़ जाती हैं। वैसे तो बच्चे की स्किन के लिए कई तेल उपयोगी होते हैं, लेकिन आपको मौसम के अनुसार उनके लिए सही तेल को सेलेक्ट करना होगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं नारियल के तेल की। देखिए, नारियल का तेल गर्मियों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके इस्तेमाल से स्किन को ठंडक मिलती है। नारियल के तेल की तासीर ठंडी होती है, इसलिए इसे बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। इससे स्किन पर ठंडा इफ़ेक्ट होता है। बच्चे साथ ही साथ स्किन बहुत ही अच्छी रहती है, सॉफ्ट रहती है। नारियल के तेल में एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं। ये बच्चे की स्किन के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। बच्चों को संक्रमण से बचाते हैं। बच्चे की मालिश के लिए आप कोकोनट वर्जिन ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। शिशु के लिए नारियल तेल से मालिश करने के कई फ़ायदे भी होते हैं। दूसरा तेल है दोस्तों टी ट्री ऑयल। गर्मियों में बच्चे की मालिश के लिए आप टी ट्री ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। टी ट्री ऑयल बच्चों की स्किन के साथ ही बच्चे की सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। टी ट्री ऑयल में एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। इससे बच्चे की स्किन पर संक्रमण से बचाव होता है। साथ ही बच्चे की स्किन ठंडी होती है, बच्चे को ठंडक मिलती है। इसके लिए आप टी ट्री ऑयल में कुछ बूंदे, टी ट्री ऑयल की कुछ बूंदे ले सकते हैं और उसमें कोकोनट ऑयल मिला सकती हैं। इससे जो होता है ना, बच्चे के जो टी ट्री ऑयल का इफेक्ट थोड़ा हल्का हो जाता है, क्योंकि ये एसेंशियल ऑयल होते हैं तो किसी ऑयल के साथ ही इनको मिक्स करके लगाना चाहिए। तो टी ट्री ऑयल के साथ आप कोकोनट ऑयल मिला सकते हैं। फिर आप बच्चे की मालिश इससे कर सकते हैं, इससे बच्चे को काफ़ी राहत महसूस होगी। तीसरा है कैमोमाइल ऑयल। गर्मियों में बच्चों को अक्सर स्किन पर चकत्ते और रैशेज हो जाते हैं। अगर आपके बच्चे की स्किन पर भी चकत्ते हैं, इस ऐसे में आप कैमोमाइल ऑयल से मालिश करना आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। बच्चों की स्किन काफ़ी संवेदनशील होती है, ऐसे में कैमोमाइल ऑयल फ़ायदेमंद होता है। इस तेल से मालिश करने से बच्चों को नींद से जुड़ी समस्या भी दूर होती है।
चंदन का तेल। चंदन के तेल तेल की जो तासीर होती है वो बेहद ठंडी होती है, इसलिए गर्मियों के मौसम में इसका उपयोग करना काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। इस तेल से मालिश करने से स्किन संबंधी समस्याएं भी दूर होती हैं। चंदन के तेल से बच्चे की मालिश करने से उन्हें काफ़ी रिलैक्स महसूस होता है, नींद की समस्या भी दूर होती है। चंदन का तेल गर्मी की वजह से होने वाली स्किन रेडनेस, रैशेस से भी छुटकारा दिलाता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जिससे स्किन की सूजन कम करने में मदद मिलती है। नेक्स्ट है आपका सरसों का तेल। देखिए, वैसे तो सरसों के तेल की मालिश करने की सलाह सर्दियों में दी जाती है, लेकिन कुछ बच्चों को गर्मियों में भी सरसों का तेल नुकसान नहीं पहुंचाता। सरसों के तेल की जो तासीर होती है वो गर्म होती है। ऐसे में गर्मियों में इस तेल से बच्चों की मालिश करने से पहले या तो बच्चे की थोड़ी सी स्किन पर इसे अप्लाई करें, अदरवाइज़ केवल सिर में आप बच्चे के सरसों का तेल लगा सकते हैं। बच्चे की मालिश करने से उनका विकास तेज होता है। मालिश करने के लिए तरह तरह के तेलों का इस्तेमाल किया जाता है। गर्मियों में ठंडे तेलों की शिशु की मालिश की जाती है और गर्मी के मौसम में ठंडे तेलों से और सर्दी के मौसम में गर्म तेल से बच्चे की मालिश की जाती है। क्योंकि बच्चों की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है, तो अपने बच्चे की स्किन के हिसाब से ही बच्चे की स्किन पर तेल का उपयोग करें। तो दोस्तों, ये वो तेल हैं जिनका इस्तेमाल आप गर्मी के मौसम में बच्चों के लिए कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching baby mommy help. Thank you. नमस्कार।